प्यारे बच्चों, क्लास 11th लेखाशास्त्र में आपको पढ़ा रहा हूं। इसका तीन चैप्टर मैं पहले कंप्लीट करवा चुका हूं। चौथा चैप्टर आज हम पढ़ेंगे लेन-देनों का अभिलेखन - 2। इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको बताऊं कि लेन-देनों का अभिलेखन फर्स्ट जब हमने पढ़ा तब वहां हमने पढ़ा रोजनामचा प्रविष्टि के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, जैसे ही व्यवहार होता है उस व्यवहार को सबसे पहले पुस्तकों में दर्ज किया जाता है, वो होती है हमारी रोजनामचा प्रविष्टियां। इन रोजनामचा प्रविष्टियों को ही प्रारंभिक प्रविष्टि के नाम से जाना जाता है। ये वे प्रविष्टियां हैं जो जैसे ही व्यवहार होगा तुरंत पुस्तकों में दर्ज कर दी जाएंगी। लेकिन यहां हम पढ़ेंगे सहायक पुस्तकों के बारे में। सहायक पुस्तकें क्या हैं, सहायक पुस्तकें कब बनाई जाती हैं, कौन इन्हें बना सकता है, और क्या रोकड़ बही भी सहायक पुस्तकों का ही भाग है, रोकड़ बही क्या है, कैसे बनाई जाती है, क्या इसके कुछ प्रकार होते हैं, इन सब के बारे में जानेंगे हम इस पार्ट में। तो शुरू करते हैं पार्ट नंबर 1, लेन-देनों का अभिलेखन - 2, चैप्टर नंबर 4, सहायक पुस्तकें। व्यापारिक लेन-देनों को सर्वप्रथम रोजनामचा में प्रविष्ट किया जाता है, उसकी खतौनी की जाती है। एक छोटा व्यापारी सारे लेन देन को एक ही पुस्तक रोजनामचे में लिख सकता है, परंतु जब व्यवसाय का विस्तार हो जाता है तो लेन देनों की संख्या भी बढ़ जाती है। एक छोटे व्यापारी के लेन देनों की संख्या है वो कम होती है। कम संख्या होने की वजह से, लेन देन कम होने की वजह से उन्हें वो आसानी से एक रोजनामचा पुस्तक में दर्ज कर लेता है। लेकिन जब व्यवसाय का विस्तार हो जाता है, व्यवसाय एक बड़े स्तर पर पहुंच जाता है, वहां लेन देनों की संख्या भी बढ़ जाती है और लेन देनों की संख्या बढ़ जाने पर उन सभी को रोजनामचे में प्रविष्ट करना एक बोझिल कार्य हो जाता है कि सभी व्यवहारों को जब हम एक ही जगह दर्ज करेंगे तो उनकी खाता बही में खतौनी करना संभव नहीं हो पाएगा। इसलिए व्यावसायिक लेन देनों के फुर्तीले, दक्ष, विशुद्ध अभिलेखन के लिए रोजनामचे का वर्गीकरण विशिष्ट रोजनामचे में कर दिया गया। रोजनामचे को बांट दिया गया, जर्नल के टुकड़े कर दिए गए और उन्हें बोला गया विशिष्ट रोजनामचा। और इन विशिष्ट रोजनामचे को हम क्या कहते हैं, दैनिक पुस्तकें या सहायक पुस्तकें कहते हैं। इस विशिष्ट रोजनामचे में ही हम सहायक पुस्तकों का नाम लेते हैं। वह लेन देन जिनका अभिलेखन किसी सहायक पुस्तकों में नहीं होता उन्हें अन्य रोजनामचे में प्रविष्ट कर दिया जाता है। सहायक पुस्तकों में जिसे नहीं लिखा जाएगा उसे अन्य रोजनामचे में लिख देंगे। मुख्य रोजनामचा भी जिसे कहा जाता है। लेखांकन का कार्य में इन विशिष्ट रोजनामचे का प्रयोग न केवल समय की बचत करता है बल्कि श्रम के विभाजन में भी सहायक है। विशिष्ट रोजनामचे का जब हम प्रयोग करते हैं तो ऐसी स्थिति में समय की बचत होती है और श्रम एक कार्य को अलग अलग लोगों में विभाजित कर दिया जाता है, जिससे कि श्रम का भी विभाजन हो जाता है। इस अध्याय में हम विशिष्ट उद्देश्य के लिए जो जो पुस्तकें हैं, रोकड़ बही, क्रय पुस्तक, क्रय वापसी, विक्रय वापसी, विक्रय पुस्तक और मुख्य रोजनामचा, टोटल इन छह सहायक पुस्तकों की बात करेंगे। रोकड़ बही, जहां केवल नकद लेन देनों का लेखा किया जाएगा। ध्यान रखना बच्चों, केवल नकद लेन देनों को ही रोकड़ बही में दर्ज किया जाता है। क्रय बही, जहां उधार क्रय को दर्ज किया जाता है। किसको? उधार क्रय। क्रय मतलब माल खरीदा, आपने कोई भी उधार माल खरीदा तो वो इसमें दर्ज हो जाएगा। क्रय वापसी, क्रय किया हुआ माल वापस, अगर क्रय किया हुआ माल हम वापस लौटाएंगे तो उसे क्रय वापसी पुस्तक में हम दर्ज करेंगे। विक्रय, इसमें उधार विक्रय को दर्ज किया जाता है। उधार विक्रय मतलब ऐसा माल बेचा गया जो नगद नहीं उधार बेचा गया है, तो उसे हम विक्रय पुस्तक में दर्ज करेंगे। विक्रय वापसी, विक्रय किया हुआ माल अगर वापस आ रहा है तो उसे विक्रय वापसी पुस्तक में हम दर्ज कर देंगे। और जो अन्य बच गए, जो इन किसी भी सहायक पुस्तक में दर्ज नहीं किया जाएगा, उसे हम अन्य रोजनामचा या मुख्य रोजनामचा में दर्ज करेंगे। नगद लेन देनों को रोकड़ बही में, क्रय पुस्तक में उधार क्रय को क्रय वापसी में, क्रय किया गया माल वापस आ रहा हो विक्रय में, उधार विक्रय को विक्रय वापसी में, उधार जो विक्रय किया गया था वापस आ रहा हो, और अन्य व्यवहारों को मुख्य रोजनामचा में। तो शुरू करते हैं सहायक पुस्तकों का अध्यापन, और सबसे पहले हम पढ़ेंगे रोकड़ बही के बारे में। रोकड़ बही वह पुस्तक है जिसमें नगद प्राप्तियों व भुगतानों से संबंधित सभी लेन देनों का अभिलेखन किया जाता है। इसे अवधि विशेष में नगद व रोकड़ के प्रारंभिक शेष से आरंभ किया जाता है। यहाँ केवल नगद प्राप्तियों और नगद भुगतानों का ही लेखा होगा। कोई भी उधार व्यवहार है उसका लेखा रोकड़ बही में नहीं होगा। नगद माल खरीदा प्रविष्टि होगी, नगद भुगतान किया प्रविष्टि होगी, नगद पैसे प्राप्त हो रहे प्रविष्टि होगी, नगद पैसे चुका रहे प्रविष्टि होगी। लेकिन उधार माल खरीदा प्रविष्टि नहीं होगी, उधार माल बेचा प्रविष्टि नहीं होगी।
सिर्फ और सिर्फ नगद व्यवहारों का लेखा रोकड़ बही में किया जाता है और साथ ही साथ इसका जो प्रारंभिक शेष है उससे इसका आरंभ किया जाता है। ये प्रतिमास तैयार की जाती है। रोकड़ बही हर महीने तैयार होती है। यही वह पुस्तक है जो रोजनामचा वो खाता बही दोनों के उद्देश्य को पूरा करती है, क्योंकि रोकड़ बही में लेन देन की प्रारंभिक पुष्टि की जाती है, इसलिए मूल प्रविष्टि की बही भी इसे कहते हैं। जैसे ही व्यवहार दर्ज होगा वो सीधा ही रोकड़ बही में दर्ज कर दिया जाएगा और इसकी खतौनी करना आवश्यक नहीं है, इसलिए इसे मूल प्रविष्टि की पुस्तक भी कहा जाता है। चलिए अब हम बात करते हैं कौन कौन सी है रोकड़ बही। रोकड़ बही के प्रकार सबसे पहले हम बात करेंगे एक स्तंभीय रोकड़ बही, दूसरे हम बात करेंगे द्विस्तंभीय रोकड़ बही, तीसरे हम बात करेंगे मुख्य रोजनामचा, सॉरी खुदरा रोकड़ बही। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हम तीन रोकड़ बहियों की बात करने वाले हैं। एक स्तंभीय जहां केवल नगद का ही कॉलम होता है, द्विस्तंभीय जहां नगद के साथ साथ बैंक का कॉलम भी तैयार किया जाता है। ये वह व्यक्ति बनाता है जो बैंक व्यवहारों को भी अपने पुस्तकों में दर्ज करता है। और खुदरा रोकड़ बही जब छोटे छोटे लेन देनों की संख्या बढ़ जाती है तो एक अन्य व्यक्ति को खुदरा रोकड़िया बनाकर उससे खुदरा रोकड़ बही बनवाई जाती है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले एक स्तंभीय रोकड़ बही। एक स्तंभीय रोकड़ बही में व्यापार के नगद संबंधी सभी सौदों को काल क्रमानुसार यानी तिथि के अनुसार अभिलिखित किया जाता है, अर्थात नगद प्राप्ति और नगद भुगतान का पूर्ण प्रलेख है। सभी नगद प्राप्ति और नगद भुगतानों को इसमें दर्ज किया जाएगा। जब व्यापार द्वारा सभी लेन देन केवल नगद में ही किए जाते हैं तो उस स्थिति में एक स्तंभीय रोकड़ बही बनाई जाती है, जिसका प्रारूप आगे है। एक स्तंभीय रोकड़ बही जहां केवल एक या नगद व्यवहारों को लिखा जाता है, हम बैंक से कोई व्यवहार नहीं करते हैं। उधार व्यवहार तो अलग सहायक बहियों में जाएंगे, नगद व्यवहार रोकड़ बही में जाएंगे। उनमें से भी सबसे महत्वपूर्ण क्या है, जहां केवल नगद व्यवहार होते हैं, बैंक संबंधी कोई व्यवहार नहीं होते हैं, चेक से कोई व्यवहार नहीं होते हैं, बैंक से कोई लेन देन नहीं होता है, तो वहां पर एक स्तंभीय रोकड़ बही हम तैयार करते हैं, जिसका प्रारूप देखिए। इधर है प्राप्ति पक्ष, इधर है भुगतान पक्ष।
जो पैसा प्राप्त होगा वो इस साइड लिखा जाएगा और जो भी भुगतान होगा वो इधर। सबसे पहले तिथि यानी कि डेट, विवरण, पार्टिकुलर, रोकड़ बही पृष्ठ संख्या, राशि। यहां तक अगर मैं बात करूं तो ये आपका हो जाएगा प्राप्ति पक्ष। तिथि, डेट, विवरण, पार्टिकुलर, रोकड़ बही पृष्ठ संख्या और अमाउंट। इधर की बात करूं, इधर सारा जो है वह है भुगतान पक्ष। तिथि, डेट, विवरण, पर्टिकुलर, रोकड़ बही पृष्ठ संख्या और अमाउंट। प्यारे बच्चों, ये आपका हो गया इसका प्रारूप। जितना भी पैसा प्राप्त होगा वो किस कॉलम में आएगा? प्राप्ति पक्ष में। और जितना भी आप भुगतान करेंगे वो आएगा भुगतान पक्ष में। अगर मान लीजिए आपके पास सबसे पहले रोकड़ का बैलेंस दिया हुआ है, रोकड़ का बैलेंस दिया हुआ है, तो उसे रोकड़ बैलेंस बीडी लिखकर टू बैलेंस बीडी लिखेंगे और प्राप्ति पक्ष में लिख देंगे। उसका जो भी पैसा आपके पास प्राप्त हो रहा है, जो भी आपकी क्या है रिसिप्ट्स, वो सब किसमें आ जाएगी? टू में। जो भी आप पेमेंट करेंगे, भुगतान करेंगे, वो सब कहां चले जाएंगे? बाय में। दोनों साइड का टोटल लगाएंगे और निकाल लेंगे बाय बैलेंस कैरी डाउन। सबसे पहले रोकड़ का जो प्रारंभिक बैलेंस दिया हुआ है टू बैलेंस बीडी के नाम से, जितना भी पैसा प्राप्त हो रहा है टू रिसिप्ट्स बाय में पेमेंट और निकाल लेंगे बैलेंस कैरी डाउन। चलिए एक प्रश्न के जरिए हम इसे समझने का प्रयास करते हैं। आपको सबसे पहले हतस्थ रोकड़, रोकड़ का ओपनिंग बैलेंस, गुरमीत द्वारा प्राप्त नकद कितना प्राप्त हो रहा है, बीमा की वार्षिक किस्त का भुगतान, भुगतान, फर्नीचर का क्रय, नगद, माल का नगद विक्रय, मुदित से माल नगद खरीदा, स्टेशनरी को खरीदा, रुक्मणी को पूर्ण भुगतान में पैसे चुकाए, नगद माल बेचा, किराए का भुगतान किया, वेतन का भुगतान किया और बैंक में जमा करवाए। ये सभी हमारे व्यवहार हैं। यहाँ सभी नगद व्यवहार हमें दिए हुए जिन्हें दर्ज करना है एक स्तंभीय रोकड़ बही में। प्रारूप आपके सामने है, रूपा ट्रेडर्स की पुस्तकों में आपको इन्हें दर्ज करना है। सबसे पहले दिया हुआ है नवंबर एक हतस्थ रोकड़, रोकड़ का ओपनिंग बैलेंस यहां लिख देंगे नवंबर एक और क्या लिखेंगे?
To balance brought down, opening balance कितना है बच्चों? तीस हजार। रिसिप्ट टू बैलेंस बीडी तीस हजार। जो रोकड़ का ओपनिंग बैलेंस है वो, अब इसके जितना भी पैसा आ रहा है टू में और जितना भी पैसा जा रहा है वो बाय में। पढ़ते हैं, गुरमीत द्वारा प्राप्त नगद, हमें गुरमीत से प्राप्त हो रहा है, प्राप्त हो रहा है तो पैसा आ रहा है, यहां लिख देंगे चार तारीख टू गुरमीत, पैसा आ रहा है टू में आ जाएगा, कितने? बारह हजार। क्लियर है? बीमा किस्त का भुगतान, भुगतान किया, पेमेंट हो गया बाय इंश्योरेंस, कितनी तारीख को? आठ तारीख को छह हजार रुपये, नवंबर आठ, छह हजार रुपये। आगे चले, फर्नीचर का क्रय, फर्नीचर क्रय किया तो पैसा जा रहा है बाय फर्नीचर, कितना? तेरह हजार आठ सौ रुपये। तारीख कितनी है? नवंबर तेरह। आगे चले, माल का नकद विक्रय, माल बेचा, बेचा तो पैसा आएगा टू सेल्स, बेचा पैसा आ रहा है कितना? अट्ठाईस हजार रुपए, नवंबर सोलह। आगे चले, मुदित से माल नकद खरीदा, पैसा जा रहा है नवंबर सत्रह को माल खरीदा बाय परचेज, कितना? सत्रह हजार चार सौ। आगे चले, मुद स्टेशनरी खरीदी, पैसा जा रहा है नवंबर बीस, पैसा जा रहा है तो बाय में बाय स्टेशनरी कितना? ग्यारह सौ रुपये। आगे चले, रुक्मणी को रोकड़ पूर्ण भुगतान, रुक्मणी को भुगतान किया, पैसा जा रहा है बाय रुक्मणी नवंबर चौबीस, कितना? बारह हजार पांच सौ। समझ रहे हैं बच्चों, जो पैसा आ रहा है टू में और जो पैसा जा रहा है बाय में। आगे चले, कमल को नकद माल बेचा, नकद माल बेचा, पैसा आ रहा है टू सेल्स, कितने आ रहे हैं? अठारह हजार दो सौ। आगे चलें, मासिक किराए का भुगतान किया बाय रेंट, कितना किया?
पच्चीस सौ रुपए, पच्चीस सौ रुपए। आगे चले, वेतन का भुगतान किया, बाय सैलरी, पैसा जा रहा है कितने रुपए? पैंतीस सौ रुपए। और बैंक में नकद जमा कराए, बैंक में नकद जमा कराए तो पैसा जा रहा है। समझ आया बच्चों? जो पैसा आ रहा है उसे हम टू साइड में उसको हमने दर्ज किया, लेकिन जो पैसा हमारे व्यवसाय से जा रहा है उसे हमने बाई साइड में दर्ज किया। बाद में टोटल लगाएंगे इसका और टोटल लगाकर हम निकाल लेंगे बाय बैलेंस कैरी डाउन, यानी कि कितना पैसा हमारे पास इस महीने के अंत में बचा। जितना पैसा प्राप्त हुआ है उसमें से जितने खर्चे हमने चुका दिए उनका भुगतान करके हम बाय बैलेंस क्रेडिट डाउन निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ आई होगी एक स्तंभीय रोकड़ बही। चलते हैं द्विस्तंभीय रोकड़ बही की ओर। द्विस्तंभीय रोकड़ बही, इस प्रकार की रोकड़ बही में प्रत्येक पक्ष में राशि के लिए दो दो स्तंभ होते हैं। आजकल अधिकतर व्यवसायिक संगठन में बैंक संबंधी लेन देनों की संख्या काफी बड़ी संख्या में होती है। कई बार तो ये प्रयास होता है कि सभी प्राप्ति और भुगतान बैंक के माध्यम से ही किए जाए। द्विस्तंभीय रोकड़ में ही राशि के लिए दो स्तंभ होते हैं। यहाँ देखिए राशि के लिए कितना स्तंभ था, एक, इधर एक, इधर, लेकिन इस वाले में दो स्तंभ, दो इधर और दो उधर होंगे। व्यवसाय बैंक में चालू खाता खोलते हैं, बैंक द्वारा कोई ब्याज नहीं दिया जाता। ध्यान रहे, व्यापारी बैंक में बैंक के लिए चालू खाता खोलता है, जबकि हम लोग बैंक में सेविंग अकाउंट, बचत खाता खोलते हैं। ध्यान रहे, चालू खाता करंट अकाउंट जो होता है उस पर बैंक कोई ब्याज नहीं देता है, बल्कि अपनी सेवाओं के बदले वो व्यापारी से कुछ शुल्क वसूल करता है, जिसे बैंक शुल्क या बैंक प्रभार के नाम से जाना जाता है। क्योंकि बैंक व्यापारी को कई प्रकार की सेवाएं उपलब्ध करवाता है। बैंक में रोकड़ चेक जमा कराने के लिए एक प्रपत्र फार्म भरना पड़ता है। गए हो कभी अपने पापा के साथ? ध्यान है, बैंक में जब भी पापा गए हैं और वहां उन्हें पैसा जमा कराना होता है तो एक स्लिप भरनी पड़ती है, और वो स्लिप ही क्या होती है? जमा पर्ची। क्या कहलाती है बच्चों? जमा पर्ची। बैंक में पैसा जमा कराने के लिए हमारे द्वारा एक स्लिप भरी जाती है, उसे जमा पर्ची कहा जाता है, जिसका प्रतिपरण बैंक जमा अधिकारी हस्ताक्षर मुद्रित कर जमाकर्ता को रसीद के रूप में लौटा देता है। ध्यान है, उसके दो भाग होते हैं, एक बड़ा भाग एक छोटा भाग। छोटे वाले भाग पर हस्ताक्षर करके हमें वापस लौटा दिया जाता है, उसे क्या कहते हैं? प्रतिपर्ण। क्या कहते हैं?
प्रतिपर्ण। जमा पर्ची, जमा करवाने वाली पर्ची और उसका प्रतिपर्ण हमें लौटा दिया जाता है। याद रहेगा, जब बैंक संबंधी लेन देन की संख्या अधिक होती है तो सुविधाजनक होता है कि रोकड़ बही में इसके अभिलेखन की एक व्यवस्था एक अलग स्तंभ के रूप में कर ली जाए। इससे बैंक खाते की स्थिति के विषय में भी समय समय पर सूचना प्राप्त करना सरल हो जाएगा। जब हम ज्यादातर बैंक से व्यवहार करने लगते हैं तो हम क्या करते हैं, उन व्यवहारों के साथ जो भी एक स्तंभ रोकड़ बही में हमने किए, हम एक और राशि का कॉलम बैंक का कॉलम भी बना लेते हैं ताकि बैंक संबंधी व्यवहारों को आसानी से दर्ज किया जा सके। रोकड़ लेन देनों की तरह ही बैंक संबंधी लेन देन की भी सभी बैंक प्राप्तियों को बाईं ओर, जो पैसा प्राप्त हो रहा है टू में, और बैंक भुगतानों को दाईं ओर यानी बाई में, जो पैसा प्राप्त हो रहा है प्राप्ति पक्ष में और जो पैसा जा रहा है उन्हें भुगतान पक्ष में लिखा जाता है। जब बैंक में रोकड़ जमा कराई जाती है या बैंक से रोकड़ निकाली जाती है, बैंक में पैसा जमा कराएं या बैंक से रोकड़ निकालें, दोनों ही स्थितियों को रोकड़ बही में अभिलिखित किया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इन सौदों के दोनों पक्षों में रोकड़ बही प्रस्तुत होते हैं। जब दोनों जब बैंक में रोकड़ जमा कराई जाती है तो एक ही समय में रोकड़ बही के बैंक स्तंभ में बाईं ओर और उसी समय राशि स्तंभ में दाईं ओर लिखा जाएगा। बैंक से रोकड़ निकाली जाए तो इसे भी दो बार, एक बार दाईं ओर एक बार बाईं ओर, यानी बैंक में रकम जमा कराने पर और बैंक से रकम निकालने पर, क्योंकि यहाँ पर बैंक भी प्रभावित हो रहा है और हमारा राशि का कॉलम भी प्रभावित हो रहा है। बैंक की एंट्री क्या होती है जमा कराने पर, Bank account debit to cash, यानी आपका बैंक का कॉलम भी प्रभावित हो रहा है और कैश का भी, और निकालने पर cash account debit to bank, यहां पर भी कैश और बैंक दोनों कॉलम प्रभावित हो रहे हैं, तो इसे रोकड़ बही में दोनों ओर दर्ज किया जाएगा। इसे क्या कहा जाता है, विपरीत प्रविष्टि की जाती है, और इन प्रविष्टि के लिए क्या लिखा जाता है, सी शब्द लिखा जाता है, जिसका अर्थ है विपर्यय। सी शब्द को रोकड़ बही पृष्ठ संख्या स्तंभ में लिखा जाता है, जिसका अर्थ है इस प्रविष्टि की खतौनी खाता बही में उपलब्ध नहीं है, यानी ये रोकड़ बही में ही दो बार दर्ज की गई है, एक बाईं ओर और एक दाईं ओर, लेकिन इसकी प्रविष्टि खाता खाता बही में नहीं की गई है। इसका प्रारूप है, आप देख सकते हैं।
प्राप्ति भुगतान। प्राप्ति में वही डेट, पर्टिकुलर, बही पृष्ठ संख्या और राशि के दो कॉलम, एक रोकड़ का और एक बैंक का। इसी प्रकार भुगतान पक्ष में तिथि, विवरण, खाता बही पृष्ठ संख्या, रोकड़ और बैंक। यानी यहाँ पर राशि के लिए दोनों साइड दो दो कॉलम होते हैं, एक रोकड़ का और दूसरा बैंक का। जितना पैसा प्राप्त होगा टू में और जितना पैसा भुगतान होगा बाई में, और बैंक में जमा कराने और बैंक से निकालने पर दोनों तरफ। लेते हैं एग्जाम्पल। एग्जाम्पल आपके पास है, बैंक शेष आपको दिया हुआ है, रोकड़ शेष आपको दिया हुआ है, चेक द्वारा माल का क्रय पैसा जा रहा है, नकद राशि पर माल का विक्रय पैसा आ रहा है, चेक द्वारा मशीन खरीदी पैसा जा रहा है, माल बेचने पर चेक प्राप्त हुआ पैसा आ रहा है, नगद पर मृदुला से माल खरीदा पैसा जा रहा है, चेक पर स्टेशनरी पैसा जा रहा है, रोहित को चेक से भुगतान पैसा जा रहा है, बैंक से नगद आहरण दोनों तरफ, बैंक से पैसे जमा कराने और बैंक में निकालने पर दोनों तरफ, चेक से किराए का भुगतान पैसा जा रहा है और वेतन का भुगतान। चलिए उपरोक्त प्रविष्टियों को हम बनाते हैं रोकड़ बही में। सबसे पहले आपको सितंबर एक, सितंबर एक यहां लिख देंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना कितना है, रोकड़ का बयालीस, बैंक का है बयालीस और रोकड़ का पंद्रह। आपको दोनों के बैलेंस दिए हुए पंद्रह हजार रोकड़ का और बयालीस हजार बैंक का। क्लियर है? चेक द्वारा माल क्रय किया, माल क्रय किया तो सितंबर चार, पैसा आ रहा है कि जा रहा है? जा रहा है, जा रहा है तो बाय में, बाय परचेज। माल किससे क्रय किया? भुगतान हमने किया चेक से, और चेक से भुगतान किया तो कहां चला जाएगा वो? रोकड़ कॉलम में नहीं, बैंक कॉलम में। समझ आ रहा है? चेक से भुगतान किया बैंक कॉलम में और रोकड़ भुगतान किया रोकड़ कॉलम में। चेक से प्राप्त हुआ और बैंक में जमा हो गया बैंक कॉलम में, और रोकड़ प्राप्त हुआ रोकड़ कॉलम में। चलते हैं, नगद धन राशि पर माल का विक्रय, माल बेचा सितंबर आठ, माल बेचा तो पैसा आ रहा है टू सेल्स, लेकिन हमने माल कैसे नगद धन राशि पर, तो किस कॉलम में आ जाएगा? रोकड़ में, बैंक में नहीं आएगा। आगे चलें, चेक द्वारा मशीन खरीदी तेरह सितंबर को, मशीन खरीदी तो पैसा आएगा कि जाएगा? जाएगा। सितंबर तेरह क्या खरीदी? मशीन। भुगतान किससे कर रहे हैं? चेक से। कितना?
और चेक से भुगतान किया तो बैंक कॉलम में। माल बेचने पर चेक प्राप्त हुआ, चेक प्राप्त हो रहा है, उसी दिन बैंक में जमा कराया। कितनी है? सितंबर सोलह। माल बेचा तो पैसा आएगा कि जाएगा? आएगा। टू सेल्स। राशि किससे प्राप्त हुई? चेक से। और चेक उसी दिन हमने कहा जमा करा दिया? बैंक में। अगर चेक उसी दिन बैंक में जमा नहीं करवाया होता तो वो कैश में आता। ध्यान रहे बच्चों, चेक उसी दिन जमा करवाया इसलिए बैंक में, जमा नहीं करवाया होता तो हम उसे कैश मानते, क्योंकि अब तक हमने उसको पैसे को बैंक में भेजा नहीं है। नगद पर मृदुला से माल खरीदा, माल खरीदा बाय परचेज, किस डेट को? सितंबर सत्रह। कितने का? सत्रह हजार चार सौ का। नगद पर खरीदा कैश कॉलम में। आगे चलें, चेक पर स्टेशनरी खरीदी, फिर पैसा जा रहा है सितंबर बीस, स्टेशनरी खरीदी बाय स्टेशनरी, किससे खरीदी? चेक से। ये लो भैया, चेक से तो बैंक में, नगद खरीदी कैश में, चेक से खरीदी बैंक में। रोहित को चेक से भुगतान किया, किसको किया? रोहित को। किससे किया भुगतान? चेक से। ये लो भैया चेक। समझ आ रहा है बच्चों? चेक से भुगतान करने पर बैंक कॉलम में जा रहा है और रोकड़ भुगतान करने पर कैश कॉलम में। आगे चलें, बैंक से नगद का आहरण, बैंक से पैसे निकालें, bank account DR to cash, तो इसकी एंट्री दोनों तरफ हो जाएगी, टू कैश सितंबर 27, इधर भी बाय बैंक सितंबर 27। रोकड़ बैंक में जमा कराई या बैंक से निकाली, उसकी दोनों पक्षों में प्रविष्टि होती है। बैंक से नकद हमने निकाले हैं, कैश आ रहा है, cash account DR to bank, cash account DR to bank, cash account DR to bank, to bank, और यहाँ जाएगा बाय कैश। कितना है बच्चों? दस हजार। बैंक लिखा है तो कैश में, और यहां पर आ जाएगा सी, कैश लिखा है तो बैंक में, और यहां आ जाएगा सी। रोकड़ बैंक में जमा करानी है, रोकड़ बैंक से निकालने पर दोनों तरफ प्रविष्टि की जाती है। आगे चलें, चेक से किराए का भुगतान सितंबर तीस, बाय रेंट पच्चीस सौ। आगे चले, वेतन का भुगतान सितंबर तीस। देखो किराए का भुगतान चेक से है, वेतन कैश में, ये पैंतीस सौ। आगे आपको पता है टोटल लगाना है और क्या निकालना है, ये तो सैलरी। क्या आ जाएगा आपका बाय बैलेंस क्रेडिट डाउन। प्राप्ति पक्ष का जोड़ लगाएंगे और प्राप्ति पक्ष में से क्या घटा देंगे, भुगतान पक्ष, तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगी, बैलेंस, जो हमारे पास अंतिम शेष है। तो यहां आपको पता लगा जो पैसा आ रहा है टू में, जो जा रहा है वो बाय में। चेक अगर प्राप्त हो रहा है तो कैश, लेकिन चेक उसी दिन बैंक में जमा करा दिया तो बैंक, और जो कैश है वो कैश में। चेक से भुगतान करने पर बैंक में और नगद भुगतान करने पर कैश कॉलम में दर्ज किया जाता है। चलते हैं खुदरा रोकड़ बही की ओर। प्रत्येक व्यापारी प्रतिष्ठान को बड़ी संख्या में कई छोटे छोटे भुगतान करने पड़ते हैं। यात्रा भत्ता, ढुलाई भाड़ा, डाकवे, टेलीफोन व अन्य, जिनको सामूहिक रूप से विविध नामक खाते में लिखा जाता है। साधारणतया ये व्यय बार बार करने पड़ते हैं, बार बार खर्चे होते हैं। इन सभी व्ययों का संचालन प्रधान प्रधान रोकड़िया करे, वो उनकी प्रविष्टि मुख्य रोकड़ बही में करे, तो ये प्रक्रिया बहुत ही बोझिल हो जाएगी। हर थोड़ी थोड़ी देर में उन्हें इस छोटे छोटे व्यवहारों को अपने मुख्य रोकड़ बही में दर्ज करना पड़ेगा। इस समस्या से बचने के लिए बड़े बड़े व्यापारी सामान्यतया एक अन्य रोकड़िया खुदरा रोकड़ियों को नियुक्त करते हैं। ये सभी खर्चों को एक अलग रोकड़ पुस्तक में लिखता है। इस प्रकार खुदरा रोकड़िया द्वारा बनाई गई पुस्तक ही क्या कहलाती है, खुदरा रोकड़ बही। खुदरा रोकड़िया एक अलग पुस्तक बनाकर वह इन सभी व्यवहारों को दर्ज करता है। खुदरा रोकड़ बही में भुगतान पक्ष की ओर कई स्तंभ होते हैं। प्रत्येक व्यय की मदद के लिए एक स्तंभ होता है। हर खर्चे के लिए एक अलग स्तंभ बनाया जाता है, लेकिन ये स्तंभ केवल अधिकांश तो होने वाले साधारण खर्चों के ही होते हैं। अंतिम स्तंभ को विविध व्यय के नाम से नाम दे देते हैं, जिसके बाद वाले स्तंभ को टिप्पणी नाम से जाना जाता है। विविध व्यय वाले में सभी व्ययों को प्रविष्ट कर दिया जाता है, जिसके लिए हमारे पास कोई स्तंभ अलग से उपलब्ध नहीं है। तो आपको मिस्टर सामारा ट्रेडर्स की जो पुस्तक है उसमें खुदरा रोकड़ बही के कुछ नमूने प्रस्तुत करने हैं। तो रोकड़ बही जो खुदरा रोकड़ बही है उसके लिए आप क्या करते हैं, अलग अलग खर्चों के लिए अलग अलग स्तंभ तैयार करते हैं, और एक स्तंभ होता है विविध व्यय और एक होता है टिप्पणी। ये तब बनाई जाती है जब मुख्य रोकड़िया उन सभी छोटे छोटे खर्चों को एक जगह दर्ज करने में सहज महसूस नहीं करता है, तो हम एक अलग से रोकड़िया को नियुक्त करते हैं जिसे खुदरा रोकड़िया कहा जाता है, और खुदरा रोकड़िया इन सभी खर्चों को उस पुस्तक में दर्ज करके महीने के अंत में उस पुस्तक को वह मुख्य रोकड़िया को सौंप देता है, जिससे मुख्य रोकड़िया एक साथ उन सभी खर्चों का बैलेंस वो मुख्य रोकड़ बही में दर्ज कर लेता है। प्यारे बच्चों, रोकड़ बही के प्रकार एक स्तंभीय, द्विस्तंभीय और खुदरा रोकड़ बही के बारे में हम जाना। अगले वीडियो में आपके लिए कुछ विविध प्रश्न इन तीनों रोकड़ बहियों से संबंधित लेकर आने वाला हूं, तो बने रहिए mission gyan के साथ। आगे के प्रश्नों के लिए धन्यवाद।